स्तुति आराधना के गीत बहुत सुंदर थे। तो मैं भी सच में गाना गाना सीखना चाहता हूँ। अभी हम वचन देखेंगे। हम व्यवस्था विवरण एक से वचन पढ़ेंगे। व्यवस्था विवरण एक बीस से मैं पढ़ूँगा। वह मैंने तुमसे कहा, तुम एमोरियों के पहाड़ी देश तक आ गए हो, जिसको हमारा परमेश्वर यहोवा हमें देता है। देखो, उस देश को तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हारे सामने किए देता है, इसलिए अपने पितरों के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उस पर चढ़ो और उसे अपने अधिकार में ले लो। ना तो तुम डरो और ना तुम्हारा मन कच्चा हो। और तुम सब मेरे पास आकर कहने लगे, और तुम सब मेरे पास आकर कहने लगे, हम अपने आगे पुरुषों को भेज देंगे जो उस देश का पता लगाकर हमको ये संदेश दे कि कौन से मार्ग से होकर चलना होगा और किस किस नगर में प्रवेश करना पड़ेगा। इस बात के इस बात से प्रसन्न होकर मैंने तुमसे बारह पुरुष अर्थात गोत्र पीछे एक पुरुष चुन लिया और वे पहाड़ पर चढ़ गए और एशकोल नामक नाले पर पहुंचकर उस देश का भेद ले लिया और उस देश के फलों में से कुछ हाथ में लेकर हमारे पास आए और हमको ये संदेश दिया, जो देश हमारा परमेश्वर यहोवा हमें देता है वो अच्छा है। तो भी तुमने वहाँ जाने से मना किया, किंतु अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञा के विरुद्ध होकर अपने अपने डेरे में ये कहकर कुड़कुड़ाने लगे, या यहोवा हमसे बैर रखता है, इस कारण हमको मिस्र देश से निकाल ले आया है कि हमको अमोरियों के वश में करके हमारा सत्यानाश कर डाले। हम किधर जाए? हमारे भाइयों ने ये कह के हमारे मन को कच्चा कर दिया है कि वहाँ के लोग हमसे बड़े और लंबे हैं और वहाँ के नगर बड़े बड़े हैं और उनकी शहरपनाह आकाश से बातें करती है और हमने वहाँ अनाकवंशियों को भी देखा। मैंने तुमसे कहा, उनके कारण भय मत खाओ और मत डरो। तुम्हारा परमेश्वर यहोवा जो तुम्हारे आगे आगे चलता है वो आप तुम्हारी ओर से लड़ेगा, जैसे कि उसने मिस्र में तुम्हारे देखते तुम्हारे लिए किया। फिर तुमने जंगल में भी देखा कि जिस रीति कोई पुरुष अपने पुरुष को उठाए चलता है, उसी रीति परमेश्वर यहोवा भी उसी स्थान पर पहुँचाने तक सारे मार्ग में जिससे हम आए हैं वहाँ उठाए हैं। तो जब हम आत्मिक जीवन जीते हैं, जब हम बाइबल पढ़ते हैं, तो बाइबल में और हमारे जीवन में बहुत फर्क है। हम कहते हैं कि हम विश्वास से जी रहे हैं, लेकिन सच में बहुत बार हम हिचकिचाते हैं, बहुत बार हम विश्वास से आगे नहीं बढ़ पाते।
और मैं क्यों आपको इस बारे में बात कर रहा हूँ? क्योंकि जिस परमेश्वर पे हम विश्वास करते हैं, तो वो ऐ- सिर्फ कोई ऐसा मनुष्य नहीं है जिसके पास बहुत ताकत है, वो खुद परमेश्वर है। उसने आकाश और पृथ्वी की रचना की है और उसने हमसे प्यार किया और इस पृथ्वी पर हमें जीने दिया। तो जो वचन वो हमसे कहता है, जो वचन उसने हमारे लिए तैयार किए हैं, तो ये सारी जो बातें हैं परमेश्वर इन्हें पूरा कर सकता है। हम उसे जैसे भी देखें इसके बावजूद, लेकिन क्योंकि हम परमेश्वर नहीं हैं और मनुष्य के सीमा के अंदर रह के हमें लगता है कि नहीं ये तो मुश्किल है, परमेश्वर भी ये नहीं कर सकेगा, लेकिन आत्मिक जीवन में अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें तो आत्मिक जीवन बहुत आसान है, क्योंकि आत्मिक जीवन अ, मुझे नहीं जीना है, वो परमेश्वर खुद जीता है। परमेश्वर आपको स्थापित करता है और आपके द्वारा परमेश्वर को काम करने के लिए वो सब कुछ कर सकता है। तो परमेश्वर ऐसा जन है। तो पहले जब मैंने सुसमाचार प्रचार करना शुरू किया तब बहुत मुश्किलें थी। मैं कमजोर था, मेरी सेहत अच्छी नहीं थी। लेकिन कुछ ऐसी समस्याएँ मेरे जीवन में आई जिसका सामना मैं नहीं कर सका। तो मुझे लगता था परमेश्वर मेरी मदद नहीं कर सकता, नहीं करेगा। लेकिन मैं ऐसा क्यों सोच रहा था? क्योंकि मैं परमेश्वर को ठीक से नहीं जानता था। लेकिन अगर मैं सिर्फ इस वचन पे ढंग से विश्वास करूँ तो सच में जिस तरह मैं देखता हूँ, जिस तरह परमेश्वर देखता है, वो बिल्कुल अलग है। परमेश्वर कहता है मैं करूँगा, तो क्या सच में परमेश्वर करेगा? क्या परमेश्वर मेरी मदद करेगा? क्या परमेश्वर के पास वो ताकत है? तो ऐसी सोच हमारे अंदर होती है और ये सोच हमें बोझ देती है। तो एक इंसानी तौर पे हम ऐसे काम कर सकते हैं जो मुमकिन है। तो अगर मेरे पास विश्वास होगा तो शायद मैं कर सकता हूँ, लेकिन ये काम मैं नहीं कर सकता या वो काम मैं नहीं कर सकता। तो जब हम ऐसा मन रखते हैं तो हम हिचकिचाते हैं और जो वादा हमारे पास होता है उसे भी खो देते हैं। और एक दो बार ऐसा मन रखने के बाद हमारे पास क्या मन आता है कि नहीं, परमेश्वर काम नहीं करेगा। लेकिन जब आप विश्वास से सच में आगे जाते हैं तो अद्भुत काम होते हैं।
तो एक बहन ने मुझे एक बार फोन किया, पास्टर मैं अमेरिका जा रही हूँ। तो मैंने कहा अच्छा आप क्यों अमेरिका जा रहे हो? तो उसने कहा पास्टर मेरी जो बड़ी दीदी है उसकी शादी एक अमेरिकन सिपाही से हुई और वो तब से अमेरिका में रह रही है और वो अब अमेरिका में एक टीचर का काम करती है, लेकिन अभी वो बहुत ज़्यादा बीमार है। तो हमारे परिवार में हमने एक मीटिंग किया कि बड़ी बहन अब इतनी बीमार है कि शायद मर जाएगी। तो हम सबने मिलके थोड़े पैसे कंट्रीब्यूट किए, थोड़े पैसे इकट्ठा किए और उस बहन ने कहा कि पास्टर ये सारे पैसे मुझे दिए उन्होंने और बोला कि तुम हमारी तरफ से लाइक फ्लाइट टिकट खरीदो, अमेरिका जाओ और हमारे दीदी का देखभाल करो और उसके लिए थोड़ा कोरियन खाना थोड़ा पका के उसे खिलाओ और जब वो मतलब उसके देहांत के बाद तुम वापस आ जाना। तो फिर ये बहन मतलब यूएस जाने वाली थी, उससे पहले उसने मुझे फोन किया। तो जिनको कैंसर हो जाता है उनके मन की दशा ऐसी हो जाती है। तो मैंने उसके साथ संगति की, मैंने कहा कि कैंसर के पेशेंट के साथ आपको ऐसे व्यवहार करना है, आपको ऐसी बात करनी है, आपको ऐसे बता, आप ऐसी बात करोगे तो उनके पास हिम्मत आएगी, साहस आएगी। तो फिर वो बहन का मन भी बदल गया मेरे साथ बात करके और उसने कहा कि ठीक है पास्टर, मैं आपकी बातों का ध्यान रखूँ और पास्टर मेरी गलती है कि मैंने मतलब पहले आपको बताना चाहिए था हमारी बहन की हालत ऐसी है और आपकी संगति मेरी बहन के साथ करवानी चाहिए थी। लेकिन मतलब उसने एक्चुअली मेरा फोन दे दिया, फोन नंबर दे दिया अपनी दीदी को। और फिर दो दिन बाद मैंने देखा मेरे फोन में एक मिस्ड कॉल था अननोन नंबर से। तो मैंने दोबारा उस नंबर पे कॉल बैक किया तो पता चला अच्छा ये उसी बहन की बड़ी दीदी है जो अमेरिका में रहती है और उसने मुझे फोन किया था। तो तब से मेरी इस बहन के साथ फोन पे बात करना शुरू हुआ। तो मैं उस बहन से पूछता आपकी तबीयत अभी कैसी है, मैंने उनके लिए प्रार्थना किया और फिर जैसे जैसे समय बीतता गया तो मैं मैंने एक बार मतलब उनसे वीडियो कॉल पे भी बात की तो वो बहन बहुत ही बीमार दिखाई दी। मैंने कहा सिस्टर आपका चेहरा ऐसे क्यों दिख रहा है, क्या हुआ? तो उसने कहा पास्टर कुछ दिनों से मुझसे बिल्कुल खाना खाया नहीं जा रहा है। तो मैंने कहा क्यों, क्या तुम्हारे घर में चावल नहीं है, चावल खत्म हो गए, खाने के लिए कुछ नहीं है? नहीं नहीं पास्टर खाने के लिए चीजें हैं। तो फिर खाने की चीजें हैं, चावल है, तो क्यों नहीं खा रही हो? तो मैंने उसको बताया कि हमारे शरीर में एक इम्यून सिस्टम होता है।
और अगर तुम अपने शरीर को ठीक करना चाहती हो तो नेचुरली इम्यून सिस्टम जैसे काम करता है, वो इम्यून सिस्टम नेचुरली तुम्हारी बीमारियों को ठीक कर सकता है, लेकिन इस इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए तुम्हें ज्यादा खाना खाना पड़ेगा। तो उसने कहा पास्टर मेरी कीमोथेरेपी चल रही है, बिल्कुल मेरा मुँह कड़वा हो चुका है, मेरे पास खाने का बिल्कुल मन नहीं है, मैं खाना नहीं खा पा रही हूँ। तो मैं हंसने लगा। तो उसने कहा पास्टर आप क्यों हंस रहे हैं? मैंने कहा तुम हंसने वाली बात कर रहे हो इसलिए मैं हंस रहा हूँ। तो पास्टर मैंने कोई जोक नहीं बताया, आप क्यों हंस रहे हो? मैंने कहा नहीं बहन, आपने जो बोला ना वो हँसी की बात है। मैंने कहा बहन, एक कैंसर पेशेंट को मुँह कड़वा हो गया, खाने का मन नहीं है, तो क्या आप खाना खाना बंद करोगे? ये तो हँसी की बात है। नहीं पास्टर, सच में मुझे खाने का मन नहीं है, मैं नहीं खा पा रही हूँ। तो मैंने कहा तुम्हारे पास चाहे खाना खाने का मन नहीं है, तुम खाने को बस चबाओ और निगल लो, उसमें एपेटाइट की कोई जरूरत नहीं है। तो हमारे शरीर में जो इम्यून सिस्टम है वो इम्यून सिस्टम हर बीमारी को स्वाभाविक रूप से छलांग कर सकता है, लेकिन तुम खाना नहीं खाओगे तो इम्यून सिस्टम कमजोर पड़े जा, पड़ जाएगा और फिर वो बीमारी पर जीत नहीं पा सकेगा। मैंने कहा जब चाहे तुम्हारा मन ना हो, मुँह कड़वा हो, तुम खाना बस चबाओ और उसे निगल लो, तुम बाहर मत फेंको उस खाने को, बस तुम अंदर ले लो, जैसे भी हो वो खाना चबा के निगलो। तो उस बहन ने सोच के देखा, हाँ पास्टर आपकी बात सही है, आप जो कह रहे हो वो सही है। और तब से ये बहन खाना खाने लगी और उसका चेहरा इतना मतलब अ, तंदुरुस्त होता गया। मैंने कहा हमारे अंदर जो इम्यून सिस्टम होता है वो केवल तब काम कर सकता है जब आप खाना ठीक से खाओ, इसलिए आपको अच्छे से खाना खाना पड़ेगा। तो आप अच्छे से खाना खाओ, पेट भर के खाना खाओ। तो मैं डॉक्टर नहीं हूँ, तो मैं बस उसको संगति दे रहा था, मैंने उसके लिए प्रार्थना किया। उसके बाद से वो खाना खाने लगी और फिर मतलब वो बहुत उसके सेहत सुधरने लगी और बहुत अच्छी हो गई उसकी सेहत। तो मैं इतना धन्यवादी हूँ। लेकिन बाद में क्या हुआ कि दोबारा उसका लाइक प्रॉब्लम शुरू हुई उसके बॉडी में। लेकिन बाद में सिस्टर ने मुझे एक फोटो खींच के भेजा, तो ये ग्रेजुएशन का हैट पहन के, और उसने क्या लिखा, पास्टर मेरा कैंसर का ट्रीटमेंट खत्म हो गया, अब मैं ग्रेजुएशन हो गया मेरा कैंसर ट्रीटमेंट में। और वो इतनी मतलब खुश थी, मतलब वो पूरी तरीके से ठीक हो गई। लेकिन कुछ समय बाद उसका पेट फिर से कुछ मुश्किल करने लगा।
तो फिर मैंने उससे फिर बात की। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है आपको, क्या अभी आपका पेट खराब है? उसने कहा नहीं अभी तो नहीं है, पर कभी कभी हो जाता है। तो पास्टर ने कहा अभी खराब नहीं है तो फिर क्यों तुम शिकायत कर रहे हो, अभी खाना खाओ, जब तुम चाहते हो दोबारा बीमार हो जाओ। तो उसने कहा नहीं पास्टर आप सही कह रहे हो। और बहुत ही अद्भुत रूप से, चमत्कारी रूप से इसका कैंसर, इसकी बीमारी पूरी तरीके से ठीक हो गई। तो एक भाई था, तो उसकी वाइफ से मेरी बात हुई और मैंने उसकी पत्नी पत्नी से पूछा क्या प्रॉब्लम है आपके हस्बैंड को। तो उसने कहा कि मेरे पति को बार बार उल्टियाँ हो रही है। तो मैंने उनको भी वही कहा कि अभी चाहे आपको खाने का मन नहीं है और आप उल्टी कर रहे हो, लेकिन फिर भी आप खाना खाओ। और मैंने उनको मतलब ऐसे बताया, लेकिन फिर भी उनकी उल्टियाँ रुक नहीं रही थी। तो मैंने कहा भाई आपको खाना खाना होगा, चाहे आप वॉमिट कर रहे हो, चाहे आप उल्टी कर रहे हो, चाहे आपका मुँह कड़वा है, उसे बर्दाश्त करो, लेकिन फिर भी खाना खाओ। तो वो भाई हाँ बोलता, लेकिन खाना खा के फिर उल्टी करता। तो लोगों के मनों में, मन जब एक दूसरे के साथ बहते हैं तो बहुत अच्छा होता है। जब हमारा शरीर मुश्किल में पड़ता है तो मैं ऐसे भाई बहनों को क्या बोलता हूँ जो बीमारी में होते हैं, बीमार है, तो चाहे आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आपका मुँह कड़वा हो चुका है, लेकिन आपको फिर भी खाना खाना है। आपके इम्यून सिस्टम को तंदुरुस्त बनाने के लिए आपको खाना खाना है, उसको चबाओ और खाओ, बस बाहर मत उगलो। और तब आप अपने आप मतलब सेहतमंद होते जाओगे, आपकी सेहत ठीक होते जाएगी। तो सब लोगों की सोच अलग अलग होती है, लेकिन लोग समय समय पर अपने खुद के न्याय की वजह से अलग अलग फैसले लेते हैं, अलग चुनाव चुनते हैं। तो बाइबल भी मतलब अलग अलग जगहों पर बाइबल का सोच, हमारी सोच बिल्कुल अलग है। तो परमेश्वर का वचन ही सबसे मतलब सच, वचन सत्य है, इसलिए आपके पास चाहे जो भी बीमारी है, कैंसर है, परमेश्वर को आप कैसे प्रसन्न कर सकते हैं। तो जिस प्रकार आपके शरीर में जब मुश्किल होती है, आप खाना खाते हो तो आपको ताकत मिल सकती है, बीम- दवाई खाओगे तो आप ठीक हो सकते हो।
तो मैं डॉक्टर नहीं हूँ इसलिए जरूरी आप मतलब मेरी बात मानो ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं, लेकिन आपको खाना खाना पड़ेगा। आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनाओ और फिर आप बीमारी पर ठीक मतलब जय पा सकते हो। तो लोग जो बीमार नहीं भी होते अगर वो खाना नहीं खाएँगे तो मर जाएँगे। वैसे ही आत्मिक जीवन भी ऐसा ही है। जब आप वचन को एक एक करके पढ़ेंगे, जब वो वचन आपके मन में प्रवेश करेगा, आपको जब लगेगा कि हाँ ये वचन मेरे जीवन का एक हिस्सा होना चाहिए, तो सच में आपका जीवन आशीषित हो जाएगा। तो आत्मिक जीवन का जो स्तर है वो परमेश्वर का वचन है। वो पास्टर पार्क के वचन नहीं है, वह परमेश्वर का वचन है। वचन जो आप पर, अपने मन में जो का त्यों स्वीकारते हैं, वो वो वचन जिसके द्वारा परमेश्वर आपके अंदर काम करना चाहता है, उस वचन को आप जो का त्यों जब स्वीकारते हैं, तो इस दुनिया में चाहे इतने हजारों लाखों समस्याएँ हैं, लेकिन वचन के द्वारा ऐसी कोई समस्या नहीं जिसे आप सुलझा नहीं सकते। तो एक बार ऐसे हुआ, मेरी पत्नी, जब मेरा बेटा पैदा होने वाला था, हम एक कमरे के घर में रहते थे और कोई अ, मेहमान घर पे आए। तो मेरी पत्नी ऐसे ही नीचे लेटी हुई थी ब्लैंकेट्स के ऊपर। तो कोई अ, कोई व्यक्ति था जो दूर से आया था, तो मैंने उसको लंबा समय लाइक गॉस्पेल प्रचार किया और उस व्यक्ति ने पापों की क्षमा प्राप्त की और फिर मैंने उस व्यक्ति को भेज दिया। लेकिन मेरी पत्नी तब गुस्सा हो गई। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? तो उसने बोला कि तुम प्रचार कर रहे हो तो ऐसी बेकार की बातें बीच में क्यों बोल रहे हो? तो मैं सोच रहा था उसको बोलूं कि तो तुम ही प्रचार करो, लेकिन मैंने नहीं बोला। लेकिन बाद में मुझे क्या पता चला, एक्चुअली उसका लेबर पेन शुरू हुआ था। तो चाहे उसका वो दर्द शुरू हुआ था, लेकिन क्योंकि मैं प्रचार कर रहा था, कोई व्यक्ति बैठा हुआ था, इसलिए वो मतलब उस दर्द को दबा के ऐसे ही बैठी हुई थी। तो इसलिए वो चिढ़ रही थी कि मैं जल्दी खत्म करने के बदले और लंबा और लंबा प्रचार करते जा रहा था। तो इसलिए उसने मुझे गुस्से में क्या बोला कि आप क्यों बेकार की बातें बता रहे हो, किसी को समझाने के लिए इतनी लंबी कहानी बताने की क्या जरूरत है।
तो इसलिए वो थोड़ी सी चिढ़ गई। लेकिन एक्चुअली में उसका लेबर पेन शुरू हो गया था। लेकिन क्योंकि वो एक पास्टर की पत्नी है, एकदम से वो अपना बता नहीं सकती और वो मीटिंग को डिस्टर्ब नहीं कर सकती, इसलिए उसने चुपचाप बर्दाश्त किया कि जब तक उस व्यक्ति ने सुसमाचार सुन के उद्धार नहीं पाया, वो चुपचाप बैठी रही। लेकिन बाद में उसने क्या बोला मुझे कि आप क्यों बेकार की बातें कर रहे थे, इधर उधर की बातें क्यों कर रहे थे। तो मैंने उसको बोला ठीक है ठीक है, अगली बार मैं सिर्फ सुसमाचार प्रचार करूँगा और खत्म करूँगा। तो ऐसी थोड़ी बहुत हमारे बीच में बहस हुई, लेकिन फिर भी हमारे सामने ये परिस्थिति थी कि अब बच्चा पैदा होने वाला है, लेकिन हमारे पास एक भी पैसा नहीं था, हमारे पास कुछ नहीं था। तो हमने मतलब दोपहर का खाना या सुबह का नाश्ता भी नहीं किया था। तो मेरे मन में क्या मन आया कि मैं किसी बहन को कॉल करूँ, बहन मेरी पत्नी अभी लेबर पेन शुरू हो गया है, अब मैं क्या करूँ। तो कोई कहेगा अच्छा पास्टर ऐसे हुआ है तो ठीक है मैं आती हूँ, मैं सब कुछ कर दूँगी। तो मुझे लगा मैं अगर एक बहन को कॉल करूँ तो कोई भी आ जाएगा, सब कुछ हेल्प, वो पूरी हेल्प कर देंगे। लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता था। मेरे मन में मैं दुविधा में था, क्या मैं भाई बहनों पे निर्भर करूँ, उन पे विश्वास करूँ, या फिर या फिर परमेश्वर पे निर्भर करूँ, उस पे विश्वास करूँ। लेकिन फिर रात हो गई, रात के दस बज गए, ग्यारह बज गए, और फिर मुझे पता चला कि जो लेबर पेन होता है वो मतलब अ, कुछ टाइम के बाद आता है फिर बंद हो जाता है, एक टाइम के बाद आता है फिर रुक जाता है। तो मुझे लगता है परमेश्वर ने ऐसे रेस्टिंग पीरियड दिया है औरत को, थोड़ा दर्द उठता है फिर रुक जाता है, उठता है फिर रुक जाता है। तो मेरी पत्नी के साथ भी वैसे ही हुआ। तो मेरे मन में बार बार मेरी पत्नी को देख के ऐसे मन कर रहा था कि मैं एक बहन को फोन कर देता हूँ, तो सिस्टर्स, मैं मैरिड सिस्टर्स की जो लीडर है उसको फोन करूँ या किसी और को करूँ। मुझे लगा अगर मैं किसी को फोन करूँगा तो फटाफट से वो आके मेरी मदद जरूर करेंगे। लेकिन मैंने क्या निर्णय लिया कि मैं परमेश्वर पे निर्भर करूँगा। क्या परमेश्वर मेरी परिस्थिति नहीं जानता? अगर मैं परमेश्वर से बात करूँ, उस पर निर्भर करूँ, या इंसान को फोन करूँ या उन पे निर्भर करूँ, क्या बेहतर है? तो शुरुआत में जब मैं मुश्किल में था तो मुझे लगता था मैं लोगों से पूछूँगा वो मेरी मदद कर देंगे। लेकिन फिर मुझे लगा नहीं, मैं एक पास्टर हूँ, जब मैं कमियों में हूँगा, कमजोरी में हूँगा, तब मैं क्या इंसान पे निर्भर करूँ या फिर परमेश्वर पे निर्भर करूँ? तो सच में तब से लेकर अब तक एक बार भी मैंने कभी भी अपनी जरूरत, मतलब अपने हाथ लोगों के सामने नहीं फैलाए। तो तब चाहे मुश्किल लगा, कठिन लगा, लेकिन सच में परमेश्वर जीवित था, परमेश्वर काम कर रहा था। तो एक बहन थी, मतलब पूरी रात ऐसी गुजर गई, मेरी वाइफ का लेबर पेन आता रहा। तो एक बहन थी हमारे चर्च में जो हाल ही में मतलब कनेक्ट हुई थी चर्च से। तो वो बहन एकदम से सुबह सुबह हमारे घर आई, सुबह सात बजे वो हमारे घर आई। उसने दरवाजा खटखटाया, हमने दरवाजा खोला, तो मैंने उसे अंदर बुलाया। तब उसने एकदम देखा मेरी पत्नी की हालत की मेरी पत्नी को मतलब दर्द उठ रहा है। तो उस बहन ने क्या कहा कि सामने, तो मैं बुसान इल्चन हॉस्पिटल में काम किया करती थी, तो वो एक बहुत बड़ा गायनेकोलॉजी हॉस्पिटल है। और उसने कहा कि मेरे पास वो जो धाई का लाइसेंस होता है ना, वो मेरे पास है, इसलिए आप थोड़ा सा कंट्रोल करो, थोड़ा सा वेट करो। और फिर वो फटाफट घर से बाहर गई और एक बड़ा सा बैग लेकर वापस मेरे घर आई। तो तब मैं मतलब कमरे से बाहर गया, मुझे नहीं पता उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन बहुत ही अद्भुत रूप से एक घंटे बाद उस बहन ने मुझे बताया कि पास्टर आपका बहुमूल्य बेटा बेटा पैदा हुआ है। तो सच बताऊँ तो उस समय हमारे किचन में कुछ नहीं था। तो ये बहन खुद गई, उसने कि, अ, चावल खरीदे, थोड़े पत्ते खरीदे, कुछ सब्जी, साग सब्जी खरीदी, और दस बजे के करीब उसने मतलब हमने कुछ नाश्ता खाया उस दिन। तो जब हमारे पास विश्वास होता है, ऐसा नहीं कि परमेश्वर ने कहा है कि हाँ मैं इसी टाइम पर आके मदद करूँगा, लेकिन जब हम विश्वास रखते हैं तो परमेश्वर की सहायता देखकर हम बहुत प्रसन्न हो सकते हैं। तो अगर मैं आपको वो सारी कहानियाँ बताऊँ कि कैसे परमेश्वर ने मेरी मदद की है, तो ये पूरी रात भी कम पड़ जाएगी। परमेश्वर ने मेरे लिए इतना कुछ किया है। तो परमेश्वर जीवित है, हमारे अंदर काम करता है। तो हमारा कोरिया में जो रिट्रीट सेंटर है पाइन फील्ड्स में, तो पहले 200 लोग आते थे और फिर अगले रिट्रीट में पाँच सौ पाँच सौ लोग आए, उसके अगले रिट्रीट में 700 लोग आए, और फिर उस पाइन फील्ड्स में लोग ऐसे ही बढ़ते गए हर साल, यहाँ तक कि वो जगह हमें मतलब कम पड़ने लगी।
तो मतलब हर साल इतने ज्यादा लोग, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में लोग बढ़ते गए। तो सच में ऐसे काम है जो परमेश्वर ने हमारे लिए तैयार किए हैं। तो इजरायली लोग जब मिस्र से बाहर आए तो उनको अपने बेटों को नील नदी में फेंकना पड़ा। तो ये सोच के भी मतलब अपने प्यारे बच्चे को उनको नील नदी में फेंकना पड़ा, कितना उनका दिल टूटा होगा। तो वो औरतों का भी मन कितना, उनका मन मतलब टूट गया होगा। लेकिन परमेश्वर ने उस मिस्र से उनको बाहर निकाला। और अब जब वो जंगल में से गुजर रहे थे, तो जो वचन आज हमने पढ़े, हम होरेब से कूच करके अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञा के अनुसार उस सारे बड़े और भयानक जंगल में होकर चले, जिसे तुमने अमोरियों के पहाड़ी देश के मार्ग में देखा, और हम कदेश बरने तक आए। उन बीस वहाँ मैंने तुमसे कहा, तुम अमोरियों के पहाड़ी देश तक आ गए हो, जिसको हमारा परमेश्वर यहोवा हमें देता है। इक्कीस देखो उस देश को तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हारे सामने किए देता है, इसलिए अपने पितरों के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उस पर चढ़ो और उसे अपने अधिकार में ले लो, ना तो तुम डरो और ना तुम्हारा मन कच्चा हो। तो इजरायली लोग अब मिस्र से भाग के आए हैं। तो इनके पास अब कुछ नहीं था। तो रास्ते में उन्होंने देख, तो परमेश्वर उनको क्या कहा, तुम जाओ और उस देश पर अधिकार, अपना अधिकार करो उस देश पर जहाँ मैं तुम्हें लेके जाऊँगा। तो उस देश को तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हारे सामने किया है, इसलिए अपने पितरों के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उस पर चढ़ो और उसे, उसको अपने अधिकार में ले लो। और ना तो तुम डरो और ना तुम्हारा मन कच्चा हो। और तुम सब मेरे पास आकर कहने लगे, हम अपने आगे पुरुषों को भेज देंगे जो उस देश का पता लगाकर हमको यहाँ यह संदेश दे कि कौन से मार्ग से होकर चलना होगा और किस किस नगर में प्रवेश करना पड़ेगा। इस बात से प्रसन्न होकर मैंने तुमसे बारह पुरुष अर्थात गोत्र पीछे एक पुरुष चुन लिया, और वे पहाड़ पर चढ़ गए और एशकल नामक नाले के पर पहुंचकर उस देश का भेद लिया। तो ये लोग, इन्होंने बारह भेदियों को भेजा।
और उस देश के फल को ये लोग लेकर आए और वो फल इतना अच्छा था। तो वो इतने खुश थे कि अब उस देश का फल जब उन्होंने लाया तो वो उसे देखकर इतने खुश थे कि ये फल इतने अच्छे हैं। तो ये वो देश है जो परमेश्वर ने हमें दिया है, तो ये अच्छा देश है। जो देश हमारा परमेश्वर यहोवा हमें देता है वो अच्छा है। लेकिन 26 में एक सोच उनके पास आती है, तो भी तुमने वहाँ जाने से मना किया, किंतु अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञा के विरुद्ध होकर अपने अपने डेरों में ये कहकर कुड़कुड़ाने लगे, यहोवा हमसे बैर रखता है, इस कारण हमको मिस्र से निकाले, निकाल ले आया है कि हमको अमोरियों के वश में करके हमारा सत्यानाश कर डाले। तो अब ये बहुत ही मतलब अजीब सी बात बोलने लग गए। परमेश्वर ने उनकी अगुवाई की है, मिस्र से उनको निकाल कर परमेश्वर ने उनको ऐसी जगह पर लाया है जहाँ पर सब कुछ है, लेकिन ये लोग क्या बोल रहे हैं? तो मिस्र में उन्होंने अपने बच्चों को खो दिया, अपने बेटों को खो दिया, इतना दुख कष्ट उठाया, लेकिन वो अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं? परमेश्वर ने उनका मिस्र से निर्गमन होने दिया और कनान के देश में दूध और मधु की जहाँ पे धाराएँ बहती है वहाँ पर जीने के लिए परमेश्वर ने सब कुछ तैयार किया। लेकिन मार्ग में जब वो उस जंगल से गुजर रहे थे, उनसे कहा गया था कि तुम बस इस कनान देश में प्रवेश करो। तो ये क्या कहते हैं, चलो हम ऐसे ही नहीं जाएँगे, हम पहले भेदियों को भेजेंगे। तो उन्होंने परमेश्वर से ऐसे कहा कि परमेश्वर हम भेदियों को भेजना चाहते, तो परमेश्वर ने कहा ठीक है तुम भेजो। तो इन्होंने बारह भेदियों को भेजा कि कनान के देश की खबर ले सके, और उसके बाद वो भेदी वहाँ का फल लेकर आए, उस देश का फल वो लेकर आए। तो फल, फल लाने के बाद उन्होंने क्या देखा कि अच्छा कनान देश के फल सच में बहुत अच्छे हैं। तो भेदियों ने ये तो फल तो दिया, लेकिन साथ-साथ क्या बताया कि वहाँ के जो लोग बहुत मजबूत है, बहुत शक्तिशाली है, हम उन पर जीत नहीं पा सकते। अगर परमेश्वर कहता है कि वो करेगा, अगर परमेश्वर हमारे लिए लड़ेगा तो फिर हम लड़ सकते हैं। उद्धार पाने के बाद तो मैं अक्सर ये बात बताता हूँ। तो सिस्टर हेयंग किम, तो वो गोन में रहती है ये बहन।
तो चुंगनम यूनिवर्सिटी में एक नर्सिंग हॉस्टल था, तो इस बहन ने वहाँ पे उद्धार पाया और वो हर सैटरडे को बाइबल स्टडी हम वहाँ पे करते थे, वहाँ पर आती थी। तो मैं वहाँ के डॉमेट्री में बाइबल स्टडी करता था और वो सिस्टर हेयंग किम जो थी वो हमेशा अटेंड करती थी। उस बहन को मैं वहाँ पर मिला, तो वो बहुत बहुमूल्य बहन है। तो उसने मुझे क्या बताया? तो उसने कहा कि मेरे पापा पोहंग प्रेस्बिटेरियन चर्च के एल्डर हैं। तो प्रेस्बिटेरियन चर्च में जो होता है एल्डर्स को ज्यादा पावर होती है, मतलब पास्टर से ज्यादा ताकतवर लाइक एल्डर्स होते हैं। तो मैंने सुना है कि वहाँ के एल्डर्स मतलब अपने पास्टर्स को भी मतलब बाहर निकाल देते हैं चर्च से। तो ये जो सिस्टर थी किम, उसके पापा उस प्रेस्बिटेरियन चर्च के एल्डर थे। तो उसने अपने पापा को बोला कि अपने हमारे चर्च में, मतलब उनके पापा के चर्च में पास्टर पार्क को, मतलब मुझे वहाँ पे गेस्ट स्पीकर करके बुलाओ। तो तब मेरा मतलब मिलिट मैं आर्मी से अभी अभी मतलब मैंने छुट्टी हुई थी, इसलिए मेरे पास कोई अच्छे कपड़े भी नहीं थे पहनने के लिए। लेकिन मेरे मन में ये कोई बड़ी समस्या नहीं थी। लेकिन एक कोई भाई था जिसने मेरे द्वारा उद्धार पाया था और उसकी हाल ही में शादी हुई थी, तो उसकी जो उसका जो शादी का सूट था उसने मुझे दिया। तो मैं तो मतलब गाँव से था, तो मैं ओपोकदोंग से था जो कि गाँव है, और गोहंग भी गाँव है। लेकिन जब मैं वहाँ बाइबल सभा के लिए गया तो उस जगह के जो यूथ ग्रुप मेंबर्स है वो मुझे मिलने आए। तो मैंने देखा कि वो यूथ ग्रुप के सारे लोगों ने इतने अच्छे अच्छे कपड़े पहने थे, लेकिन मेरे कपड़े इतने मतलब मतलब बेकार से थे। तो वो जो भाई था जिसकी अभी भी शादी हुई थी, उसने क्या बोला मुझे कि पास्टर आप फटाफट लाइक चेंज करो कपड़े, ये मेरा सूट आप पहन लो और आपका जो कपड़ा है ऊपर का वो मुझे दे दो। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी, ये भाई बड़ा लंबा चौड़ा सा था, तो जब मैंने उसका सूट पहना वो मेरे लिए बहुत लूज था, बड़ा सा था, और मेरे कपड़े उसको टाइट हो गए। तो मुझे लगता है लोगों को पता चल गया होगा कि मैंने मतलब ये किसी और के कपड़े पहने हुए हैं, क्योंकि वो इतना बड़ा था सूट मेरे लिए। लेकिन मैं पहली बार तब गोहंग प्रेस्बिटेरियन चर्च गया और एक हफ्ते का हमने बाइबल सभा किया। तो पहली शाम को जब मैंने सुसमाचार प्रचार किया तो लोग चिल्लाने लगे। तो वो क्या कहने लगे कि हम अब तक गलत आत्मिक जीवन जी रहे थे, हम उल्टा आत्मिक जीवन जी रहे थे। और तब से बहुत लोगों ने सुसमाचार सुना और उद्धार पाया। तो एक मेथोडिस्ट चर्च था, या एक दो तीन और भी चर्चेस थे, ऐसे सारे चर्चेस में मैं गया। तो लोगों ने मुझे कहा कि अरे आपका भविष्य तो बहुत अच्छा है।
तो मैंने प्रार्थना की, परमेश्वर बहुत पास्टर्स सुसमाचार नहीं जानते, पापों की क्षमा कैसे पाना है, उद्धार कैसे पाना है, वो सिर्फ मन फिराओ, मन फिराओ, प्रार्थना करो, पापों की क्षमा मांगो, बस यही प्रचार करते हैं। लेकिन जब ये सुसमाचार लोगों के मन में प्रवेश कर गया तो अद्भुत बात क्या है, तो जितने भी लोगों से मैं मिला, मैंने प्रचार किया, उन्होंने उद्धार पाया। तो हमारे चर्च में भी एल्डर्स हैं, लेकिन बाकी जो दुनियावी चर्चेस के एल्डर्स होते हैं वो बहुत खतरनाक होते हैं, उनके लिए उद्धार पाना भी बहुत मुश्किल होता है। तो ज्यादातर मतलब आम मेंबर्स तो आसानी से उद्धार पा लेते हैं, लेकिन ये एल्डर्स लाइक इजीली उद्धार नहीं पाते। तो कॉन्फ्रेंस खत्म हो गया, तो मुझे लगता है बस कुछ एल्डर्स को छोड़ के उनके चर्च में सब लोगों ने उद्धार पा लिया। तो मुझे जब मौका मिलता, कभी महीने में एक बार मैं उस चर्च में जाता, उनके भाई बहनों को इकट्ठा करके बाइबल खोल के बाइबल स्टडी करता, थोड़ा बाइबल से उनको शिक्षा देता, फिर से सुसमाचार प्रचार करता। तो एक महीना, दो महीना, छह महीने के बाद जब मैं दोबारा उस चर्च में जाता तो मेरे मन में थोड़ा शक आने लगा कि इन लोगों ने उद्धार तो स्पष्ट रूप से पाया है, लेकिन क्यों ये लोग अभी भी ऐसे हैं? तो क्या ये सुसमाचार गलत है? तो उद्धार पाने के बाद ये लोग इतने खुश थे, इतने खुश थे, इतने धन्यवादी थे, तो खुशी के मारे कूद रहे थे। लेकिन फिर मैं सोचने लगा कि क्यों अब ये लोग सुन नहीं रहे हैं, क्या कारण है? फिर मुझे पता चला कि इनके चर्च के जो पास्टर है वो सिर्फ अच्छे काम, अच्छे काम करो, दस आज्ञाओं को मानो, इस बात पर जोर दे रहे थे। तो ये जो मेंबर्स थे इन्होंने दो बातें अलग-अलग सुनने के बाद वो कंफ्यूज हो गए, मतलब वो दुविधा में गिर गए। तो पहले मेरे ध्यान सिर्फ अच्छा मुझे प्रचार करना है, मुझे इवेंजलाइज करना है, इस बात पर मेरा ध्यान था। लेकिन मुझे पता चला कि मैं गलत हूँ, मुझे भी सुसमाचार के प्रचारकों को खड़ा करना होगा, उनको ट्रेन करना पड़ेगा। तो मैं अकेला चाहे कितनों को भी प्रचार करूं, मैं कितना कर सकता हूँ, मैं अकेला कितनों को प्रचार कर सकता हूँ। लेकिन उस दिन परमेश्वर का ये मन प्राप्त करके मेरे मन में मिशन स्कूल शुरू करने का मन आया। तो जब मैं किमचन में रह रहा था तब मेरी बेटी अंसुक पैदा हुई थी, उसका फर्स्ट बर्थडे होने के बाद हम डेगू में शिफ्ट हो गए और फिर डेगू में किमचन से देगू, देगू से देगू में मेरा बेटा यंगुक पैदा हुआ। और देगू के फादोंग में 1972 में मेरा बेटा पैदा हुआ, 74 में मेरा 74 में बेटा पैदा हुआ, 72 में बेटी, 74 में बेटा, और 76 में हमारा मिशनरी स्कूल शुरू हुआ। तो सबसे पहले दो सिस्टर्स थे और तीन भाई थे जो मिशन स्कूल स्टूडेंट्स थे। और जब मैंने भाई बहनों को बताया कि हम मिशन स्कूल स्टार्ट करेंगे तो वो कहने लगे कि पास्टर वो क्या होता है? तो मैंने कहा कि हम ऐसी ऐसी स्कूल बनाएँगे, हम पास्टरों को ट्रेनिंग देंगे, मिशनरी बनाएँगे, उनको भेजेंगे। तो फिर उन्होंने पूछा अच्छा ये कहाँ पे होगा? मैंने कहा चर्च में। तो खाना कहाँ खाएँगे? चर्च में। तो आप खाना क्या खाओगे? हम खाना खाएँगे। तो उन्होंने कहा पास्टर खाना तो आपके पास भी नहीं है, आप दूसरों को क्या खिलाओगे? तो मतलब चर्च के भाई बहनों ने भी मतलब विश्वास नहीं किया था। लेकिन अद्भुत बात क्या है, अब हमने पूरी दुनिया भर में उस मिशन स्कूल के द्वारा मिशनरीज को भेजा है। पूरी दुनिया भर में हमने ये सुसमाचार का वचन फैलाने का काम किया है। तो पूरी दुनिया ने हमने प्रचार किया हुआ सुसमाचार सुना और सारी दुनिया ये सुसमाचार सुन के चौंक गई। तो कोरिया में ज्यादातर चर्चेस मन फिराने के लिए कहते हैं, पाप की क्षमा मांगने के लिए बताते हैं, लेकिन छुटकारा केवल यीशु मसीह के लहू से है। यीशु का लहू जो क्रूस पर बहाया गया, उससे हमारे पाप क्षमा हो गए हैं और हम इस बात पर विश्वास करते हैं। और हमारे मन में जब वो विश्वास होता है, परमेश्वर का आत्मा हमारे अंदर प्रवेश करता है और हमें नया बनाता है और एक नए जीवन में हमारी अगुवाई करता है। और इसी को हम पवित्र आत्मा की अगुवाई कहते हैं। तो इजरायली लोग जब मिस्र से निकलकर बाहर आए तो मिस्र में वो इतना दुख भरा जीवन जी रहे थे। उन्होंने अपने बेटे बेटियों को खो दिया था, खास करके उन्होंने नील नदी में अपने बेटों को भेजा। तो मतलब वो दुख से पगला गए थे, वो इतने ज्यादा उनका मन जैसे चीर गया था। तो माँ मतलब बेटे को नील नदी में फेंकने के बाद माँ भी उसके पीछे पीछे नील नदी में कूद जाती, अपनी जान दे देती। तो इतना दुख, इतनी पीड़ा उन्होंने सही थी। तो आज जो वचन हमने पढ़े, अब जब ये जंगल से गुजर रहे हैं तो लंबा रास्ता तय करके अब वो उस जगह आए हैं जो परमेश्वर ने तैयार की है। तो परमेश्वर ने कहा है बस तुम उसमें प्रवेश करो। लेकिन समस्या क्या है? वो कहते हैं कि वो तो बड़े बड़े शहर हैं, उनके पास बहुत सारे अ, औजार है उनके पास। तो इन इजरायलियों के पास कुछ नहीं था, कोई ऐसा हथियार नहीं था कि किसी के सामना वो कर सके, किसी से लड़ाई कर सके। लेकिन जिस परमेश्वर पे हम विश्वास करते हैं वो हजारों लाखों ऐसे हथियारों से और एटम बॉम्ब से या बड़े बड़े तलवारों से भी ज्यादा ताकतवर है। तो परमेश्वर ने इजरायलियों को मिस्र से बाहर निकाला, तो वो परमेश्वर हमें मदद करेगा, आगे को भी वो ही हमारी मदद करेगा। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं। लेकिन ये लोग एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के मतलब कुड़कुड़ाने लगे। तो उन्होंने कहा कि परमेश्वर हम बारह लोगों को आगे भेजेंगे, तो ठीक है भेजो। और वो बारह भेदी फल लेकर आए, और वो फल इतना अच्छा था, वो वो जगह इतनी मतलब खाने से भरपूर थी। लेकिन फिर उन्होंने क्या कहा, नहीं वो लोग बहुत ताकतवर है, वो तो अनक वो तो अनकवंशी है, वो तो दानव है, वो तो बहुत बड़ी डील डॉल के लोग हैं, हम उनको नहीं हरा सकते। तो वो परमेश्वर को जीतने की कोशिश कर रहे हैं। परमेश्वर ने कहा है तुम जाओ, लेकिन वो परमेश्वर के विरुद्ध जा रहे हैं। वो कह रहे हैं नहीं परमेश्वर हम नहीं जा सकते, वो हमें हरा देंगे। परमेश्वर ने इजरायलियों की अगुवाई की, उनको मिस्र से बाहर निकाला, जंगल से हो करके कनान में वो उनको प्रवेश करवाने वाला था। लेकिन ये लोग क्या सोचने लगे, ये नहीं हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, हमारे पास तो कोई सेना नहीं है, सिपाही नहीं है, हम कैसे उनका सामना करेंगे। तो बाद में हम बाइबल में क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि वो यरीहो के नगर में जाते हैं, और जब वो यरीहो में जाते हैं तो वहां पे वो मतलब कुछ लेके नहीं गए, खाली हाथों से। तो उन्होंने भेदियों को यरीहो भेजा, और ऐसे लगता है कि वो भेदी पकड़े गए, लेकिन वो भेदी वेश्या राहब के घर में चले जाते हैं, और सिपाही उसके पीछे पीछे आते हैं राहब के घर पे कि दरवाजा खोलो, हमें पता है तेरे घर में तूने भेदियों को रखा है। तो राहब उनको फटाफट से छत पे जाके सिनई के लकड़ी के नीचे छिपा देती है, और फिर ऐसी एक्टिंग करती है जैसे कि उसको पता ही नहीं सिपाही क्या बोल रहे हैं। क्या, कौन मेरे घर पे? नहीं कोई नहीं आया मेरे घर पे तो।
नहीं, कोई आया है। तो कहते हाँ कोई आया तो था लेकिन वो चले गए। तो तुम जल्दी जाओ, अभी हमारा फाटक बंद होने वाला है, कहीं वो बाहर निकल जाए, निकल ना जाए, तुम जल्दी जाओ उनका पीछा करो तो पकड़ लोगे। तो इस राहाब नामक स्त्री ने इन दो भेदियों को बचाया था। और शहर शहर के जो फाटक था वो बंद हो गया। और मतलब वो सिपाही उनको ढूंढ नहीं पाए। तो फिर राहाब उन भेदियों को क्या कहती है कि मैंने तुम्हारी जान बचाई है, अब तुम भी मुझे वादा करो कि तुम मुझे और मेरे परिवार को बचाओगे। तब ये दो भेदी उसको वादा देते हैं कि हाँ जब हम इस पर चढ़ाई करेंगे तो तुझे बचाएँगे। तो राहाब जो एक वैश्या थी, उसने इन दो भेदियों को बचाया और ये मतलब इजरायली लोग यरीहो पर चढ़ाई कर सके और यरीहो का नगर पूरा बर्बाद हो गया, पूरा नष्ट हो गया। परमेश्वर ने उन्हें पूरी तरीके से हरा दिया। तो मैं भी सोचता कि मेरे जैसा इंसान कैसे पास्टर हो सकता है, मैं पास्टर नहीं हूँ। तो पास्टर को जब हम देखते हैं तो पास्टर को कितना मतलब शांत स्वभाव का होना चाहिए, प्यार करना चाहिए दूसरों को। तो मुझे लगता है पास्टर होने के लिए मैं बिल्कुल भी मतलब योग्य नहीं हूँ। लेकिन मैं क्या कर सकता था, मैं सिर्फ सुसमाचार प्रचार कर सकता था, कैसे हमारे पाप क्षमा हुए। तो मैं बस यही प्रचार कर सकता था। तो मुझे लगा चाहे मैं पास्टर नहीं बन सकता लेकिन कम से कम ये सुसमाचार जो मुझे अ, मेरे मन में है उसको मैं बांट सकता हूँ। और उसके बाद मैं पहली बार अपनी जिंदगी में अपुकदोंग नाम की जगह पर गया। और वो बहुत मतलब गहरे पहाड़ों के अंदर बसा हुआ ऐसा गाँव है। तो पहाड़ों में मतलब खेती करना भी अच्छा आसान नहीं होता है, चावल की खेती भी करना आसान नहीं होता है। तो पहाड़ों में मतलब खे- अम, गेहूँ की खेती फिर भी हम कर सकते हैं लेकिन चावल की खेती करना मुश्किल होता है। तो मैं नौ महीने ऐसी जगह पर रहा, अपुकदुंग नामक जगह पे मैं रहा।
तो मैंने सुना कि जो मिशनरी मैकार्थर थे मैकार्थर थे उनको कक्षंग में मतलब बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। तो मैं जब नौ महीने यहाँ पे रहा अपुकदोम में, तो मुझे कभी कभी शक आता कि मैं ऐसे ही भूखा रहूँगा तो शायद मर जाऊँगा, लेकिन मैं नौ महीने जी जिंदा रहा, मुझे कुछ नहीं हुआ। और फिर मैं एक दिन कक्षंग गया। उस दिन तो मैं जब जंगपली गया तो दो जवान लोग मेरी तरफ आ रहे थे। तो मुझे लगा ये क्या पूछने वाले हैं। तो मैंने उनसे कहा कि मैं यहाँ पे नया नया हूँ, पास्टर बन के आया हूँ। तो मतलब मैं ऐसे करके लोगों से मिला और फिर उन दो लोगों ने भी उद्धार पाया मेरे द्वारा वचन सुन के। और डेढ़ साल के लिए मैं जांगपाली में था। उसके बाद मैं अ, फौज में गया। और ये जवान लोग संडे को मतलब चर्च आते थे। और मैं फौज में भर्ती होने से पहले लगभग चालीस पचास लोग मतलब भाई बहन ऐसे हो गए थे जो सर्विसेज में आते थे। तो ये इसलिए नहीं क्योंकि मैं अच्छे से प्रचार करता था, लेकिन मैं स्पष्ट रूप से परमेश्वर को काम करते हुए देख सका। तो दोस्तों, आप लोग परमेश्वर के बिना जीवन जीते आए हैं, और क्योंकि आपको मतलब परमेश्वर पे विश्वास करने का अनुभव नहीं है, तो फिर नौकरी करके पैसे कमाना आसान है, लेकिन विश्वास करना, सिर्फ परमेश्वर पे निर्भर करना हमें बहुत मुश्किल और कठिन लगता है। लेकिन परमेश्वर ने कहा तुम उस कनान देश में जाओ, वो ऐसा देश है जहाँ पे दूध और मधु की धाराएँ बहती है। और ये बारह भेदी उस जगह का भेद लेकर आए और वहाँ के देश का फल लेकर आए जो इतना अच्छा था। और उन्होंने बताया कि ये सच में दूध और मधु की धारा बहने वाला देश है। लेकिन फिर लोग क्या सोचने लगे, नहीं वो तो अनकवंशी है, वहाँ पे रहने वाले लोग अनकवंशी है, वो बहुत बड़े डील डॉल के हैं और हम उनके सामने बिल्कुल टिड्डियों के समान हैं। तो इसलिए अब वो उस देश में प्रवेश नहीं कर रहे हैं और परमेश्वर की तरफ कुड़कुड़ा रहे हैं, परमेश्वर आपने हमें यहाँ क्यों लाया? तो परमेश्वर ने अगर कहा है जाओ तो उन्हें बस जाना चाहिए था। परमेश्वर झूठा नहीं है। हम भी जब अपने आत्मिक जीवन जीते हैं तो परमेश्वर के वचन को जो कहते हो स्वीकार करना। परमेश्वर अगर कहता है मरो तो फिर मरो। परमेश्वर तुम्हें जो करता है कहता है बस तुम उसे स्वीकार करो। परमेश्वर आपकी रक्षा करेगा, वो आपकी रक्षा करता है। तो जब हम दुनिया भर में मिशनरीज को भेजते हैं तो हम उनको खाली हाथ भेजते हैं, लेकिन ऐसा कोई मिशनरी नहीं है जो भूख से मर गया। हर मिशनरी के पास मतलब ऐसी गवाहियाँ भर भर के है कि कैसे परमेश्वर ने उनकी मदद की। तो आप लोग बहुत शांति से भरा हुआ जीवन जीना चाहते हैं, लेकिन सबसे शांति से भरा हुआ जीवन कौन सा है? वो जीवन जहाँ पे आप परमेश्वर में विश्वास करते हैं। जो भी परमेश्वर आपसे कहता है उस वचन को अगर आप जो का तो स्वीकार करेंगे तो परमेश्वर का काम जरूर आपके द्वारा पैदा होगा, उत्पन्न होगा। तो ये भेदी जब उस जगह पर गए, उसका भेद लिया और उन्होंने वहाँ के फलों को देखा तो सब कुछ अच्छा था, लेकिन उस जगह के जो लोग थे, अनाकवंशी, वो बहुत बड़े डील डॉल के थे। तो क्या हुआ? परमेश्वर ने कहा है वहाँ जाओ, तो क्या हमें नहीं जाना चाहिए? नहीं, अगर हम जाएँगे तो हमें डर लगता है, और इसलिए ये डर के मारे वहाँ नहीं गए। तो ये कहानी हमें बताती है कि कैसे लोग मतलब बर्बादी की ओर जाते हैं। तो परमेश्वर अगर कुछ कहा है तो उस पर विश्वास करना है। वो सर्व सर्वशक्तिमान परमेश्वर है। तो परमेश्वर वो परमेश्वर है जो पाँच रोटी और दो मछलियों से पाँच हजार लोगों को खिला सकता है। परमेश्वर ने सारा अनाज बनाया है, एक खेती बनाई है, चाँद, सूरज, आकाश, सब कुछ परमेश्वर ने बनाया है। तो हमारे जीवन में अगर हमें बड़ी सामर्थ को अनुभव करना है तो हमारे द्वारा नहीं आ सकती, हमें परमेश्वर पर निर्भर करना है, तभी वो सामर्थ हमारे द्वारा आ सकती है। तो जब मैंने अमेरिका में मिशनरीज को भेजा, तो एक दिन जब मैं अमेरिका गया, वहाँ के मिशनरीज के साथ मैं बैठा, तो मैंने कहा मैंने एक नया प्रोग्राम तैयार किया है, जिसको इसमें पार्ट भाग, भाग लेना है, आप आगे आओ। तो लोग थोड़े मतलब हिचकिचा रहे थे, हेजिटेट कर रहे थे। तो एक दो तीन करके दस लोग आगे आए। तो मैंने कहा ठीक है, बस अब इतने ही लोग, मैं और लोगों को नहीं लूँगा। और मैंने उन दस लोगों से कहा, आपके घर से तुम एक ट्रेन टिकट खरीदो मतलब राउंड टिकट नहीं, वन वे टिकट, सिर्फ जाने की टिकट, वापसी की नहीं। किसी भी शहर के लिए एक ट्रेन टिकट खरीदो और फिर उस ट्रेन में चढ़ो और उस जगह पे जाओ और फिर एक महीना आप उस शहर में गवाही दो, प्रचार करो, एक भी डॉलर अपने जेब में मत रखो। तो ये मिशनरी शुरू मिशनरी लोग शुरुआत में जब वहाँ गए थे तो मैंने उनको बताया कि मतलब ऐसे ऐसे करो, विटनेसिंग करो एक महीना और वापस आओ। उसके बाद मैं वापस कोरिया आया, लेकिन मुझे पूरा विश्वास था कि ये लोग भूख से नहीं मरेंगे। और कुछ महीने बाद जब मैं वापस अमेरिका गया तो वो भाई, जब हम इकट्ठे हुए, सुबह से रात तक वो लगातार अपनी गवाहियाँ बांट रहे थे, पूरी अनुग्रह से भरी हुई उनकी गवाहियाँ। और जो पति पत्नी गए थे कि किसी शहर में हम गए, हम किसी को नहीं जानते थे, हमने सिर्फ एक तरफ का टिकट खरीदा था, लेकिन एक महीने के दौरान कैसे परमेश्वर हमें खिलाया, कैसे उसने हमें रखा। तो रो रो कर वो अपनी गवाहियाँ बता रहे थे। तो केवल उनके द्वारा ही नहीं, अगर हम सबके पास विश्वास हो तो परमेश्वर हमारे जीवन में भी काम करेगा। लेकिन अगर हम बोझ महसूस करें तो जो बोझ महसूस करता है वो आगे बढ़ना नहीं चाहता, आगे बढ़ के काम करना नहीं चाहता। इसलिए उद्धार पाने के बाद अब तक मैंने कभी लोगों को मतलब बताया नहीं मुझे किस चीज की जरूरत है, इशारा नहीं दिया, अपने हाथ नहीं फैलाए उनके सामने। तो कभी कभी मेरे पास पैसे नहीं थे, खाने के लिए नहीं था, आने जाने का किराया नहीं था, मैंने किसी को नहीं बताया वो मैं कैसे वहाँ पे जाऊँ, कैसे वहाँ पहुंचूं। मैंने किसी को नहीं बताया। लेकिन परमेश्वर ने सच में, मैंने बहुत बार अनुभव किया कैसे परमेश्वर ने मेरी मदद की है। तो कुछ लोगों ने मेरे ऊपर गलत इल्जाम लगाए, लेकिन वो बहुत बड़े झूठे हैं। मैंने आज तक मेरी जिंदगी में लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाया है। तो ऐसा नहीं कि मैं बहुत अमीर बन गया हूँ, लेकिन मैं बहुत अच्छा खासा जीवन जी रहा हूँ। तो जब मेरी पत्नी मतलब मेरी बेटी के साथ प्रेग्नेंट थी तो हमारे पास कुछ नहीं था खाने के लिए। वो मतलब उसकी डिलीवरी होने वाली थी लेकिन उसके पास कुछ नहीं था। तो जब वो प्रेग्नेंट थी एक बार हम एक अनाथालय गए थे, अनाथ आश्रम। तो मैं और मेरी पत्नी वहाँ उस अनाथ आश्रम के डायरेक्टर से मिले। तो ऑर्फनेज का जो रूल होता है अनाथ आश्रम का कि बच्चों को वो अठारह साल तक रखते हैं, उसके बाद उन बच्चों को वो मतलब फ्रीली छोड़ देते हैं।
तो मैं उस डायरेक्टर से मिला, मैंने कहा कि मैं अ, मतलब प्रोफेशनल हूँ, मैं जवान बच्चों की अगुवाई अच्छे से कर सकता हूँ, तो आप मुझे एक हफ्ते का टाइम दे दो। तो अगर ये बच्चे आत्मिक जीवन सीख जाएँगे, इनकी आत्मिक नींव अगर पक्की हो जाएगी पक्की हो जाएगी तो इनके जीवन के लिए, भविष्य के लिए बहुत अच्छा होगा। आपको मुझे कुछ पैसे देने की जरूरत नहीं है, आप बस मतलब अ, हमें ये प्रोग्राम करने दो। तो फिर उसने मुझे हाँ बोल के परमिशन दिया। तो तब से हमने एक सभा करना शुरू किया इन बच्चों के लिए, और मेरी पत्नी जाके उन बच्चों को पहले एक्शन सॉन्ग सिखाती, फिर मैं जाके उन बच्चों को प्रचार करता, और ये अनाथ बच्चे उद्धार पाने लगे। और जब खाना खाने का टाइम आया तो उस डायरेक्टर ने हमारे लिए इतना अच्छा खाना तैयार किया था। मैं और मेरी पत्नी वहाँ पे खाना खाते, और वो डायरेक्टर मेरे पास आके फिर बात करता। और फिर दोपहर को दोबारा मैं उनको वचन प्रचार करता। और फिर उस डायरेक्टर ने मतलब रात का खाना भी हमारे लिए तैयार किया। और शाम को जब हम वापस पैदल जाते थे तो वो जगह हमारे घर से दो किलोमीटर दूर थी, और मेरी पत्नी तेज नहीं चलती। तो कभी कभी मैं इरिटेट हो जाता हूँ क्योंकि मैं तो जल्दी चलता हूँ, मेरी वाइफ धीरे धीरे चलती है। क्योंकि मैं तो आगे चला जाता हूँ और पीछे देखूँ तो पत्नी दिखाई नहीं देती, वो बहुत पीछे दिखाई देती है। तो उन्होंने हमें लंच दिया, डिनर दिया, मतलब यही हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी। तो ये ऐसे समय थे जिसको मैं भुला नहीं सकता। तो एक बार हम घूमी में क्रिसमस कंटाटा करने वाले थे। मैं किसी से मिला और फिर वो व्यक्ति मतलब ऐसे पता चला कि मैं उसके पापा को जानता हूँ। तो फिर वो जो लड़का था वो मुझे हमेशा लाइक अच्छा खाना देता। और कभी कभी मैं जब देदक रिट्रीट सेंटर जाता हूँ तो वो मुझे हमेशा बुलगोगी कुछ खरीद के देता है। तो मतलब वो कोई एक भा, भाई है जो हमेशा हमें ट्रीट करता है। और एक मिशनरी है जो अभी किमचन भेजा गया है।
तो क्या परमेश्वर हमको पकड़ के नहीं रख सकता? क्या आपको वो पकड़ नहीं सकता? तो आप अपनी तुलना परमेश्वर के साथ करोगे तो नामुमकिन है। तो ये जो कनान का देश है, परमेश्वर ने कहा था तुम वहाँ पे जाओ, मैं तुम्हें जीत दिलाऊँगा, लेकिन इन्होंने विश्वास नहीं किया। उन्होंने सोचा अरे हम इतने कमजोर लोग हैं, हम उनको कैसे हरा सकते हैं, और इसलिए वो उस भूमि में प्रवेश नहीं कर सके और ये सब लोग जंगल में मर गए। तो जो परमेश्वर ने आपके लिए तैयार किया है, तो ये कनान का देश जिसमें दूध और मधु की धाराएँ बहती है, वो उस जगह तक पहुँच गए थे। लेकिन फिर भी वो क्या कहते हैं, हम भेदियों को भेजेंगे, भेदियों को भेद लेने भेजेंगे। भेदी भेद लेकर भी आए कि हाँ अच्छी जगह है, फल अच्छा है, लेकिन अरे वहाँ के तो लोग इतने बड़े डील डॉल के हैं, अनकवंशी है, वहाँ का नगर बहुत बड़े बड़े हैं, हम उनको कैसे हराएँगे। तो उन्होंने परमेश्वर को क्रोध दिलाया, उन्होंने परमेश्वर पर विश्वास नहीं किया। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, आपको परमेश्वर के वचन पे विश्वास करना है। जब आपके पास मुश्किल आती है, आप कुछ करने की कोशिश मत करो, लेकिन अपने आप को परमेश्वर के हाथों में दे दो और वादे के अनुसार आगे बढ़ो। तो परमेश्वर ने मेरे जीवन में इतनी मुश्किलें, कठिनाइयों को छलांग करने दिया है और इसलिए मैं आज तक जिंदा हूँ। तो अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ। तो मतलब हमारे चर्च में रिटायरमेंट एज नहीं होती है। बाकी सारे चर्चेज में एक रिटायरमेंट की एज होती है, सत्तर साल तक आप काम कर सकते हो, उसके बाद आप रिटायर हो जाओ। लेकिन मैं इतना धन्यवादी हूँ, आज तक हमारे चर्च में किसी ने मुझे नहीं बोला कि आप रिटायर हो जाओ, अभी से आप प्रचार नहीं कर सकते। तो मेरा जीवन भी मतलब ऐसा नहीं कि कभी प्रॉब्लम नहीं आई, सब कुछ अच्छा था। मुश्किलें भी आई, कठिनाइयाँ आई, बहुत समय ऐसा था जब मैं बहुत दुख, मतलब कष्ट में था, दुख में था, लेकिन हर ऐसे मुश्किल में परमेश्वर मेरे साथ था। तो आप सबके लिए भी जो सिर्फ परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, तो मैं आशा करता हूँ आप भी ऐसे लोग बन सके, चाहे आपके हाथ में कुछ नहीं है, चाहे आपके पास कुछ नहीं है।
तो आपको क्या लगता है, एक लाख डॉलर से क्या, दस लाख डॉलर से क्या परमेश्वर छोटा है? नहीं, परमेश्वर बड़ा है। मैं विश्वास करता हूँ परमेश्वर मेरी रक्षा कर रहा है। तो आपके पास जो मन है, आपके उस विश्वास के अनुसार आपके लिए होगा। आपके विश्वास के अनुसार परमेश्वर आपको अनुग्रह देगा, आशीष देगा। परमेश्वर झूठ नहीं बोलता। तो इजरायलियों को जब कनान देश में जाने के लिए बोला, क्या ऐसे ही अंदर जाना है? तो ठीक है परमेश्वर हम जा रहे हैं, आप देख लेना, ठीक है आप देखभाल कर लेना। परमेश्वर ने कहा है अंदर जाओ, प्रवेश करो, तो चलो चलते हैं। हमको परमेश्वर ने कहा है वो विजयी करेगा, तो चलो हम जाते हैं अंदर। तो वो लोग सब कुछ पहले चेक करके फिर अंदर जाना चाहते थे, तो ये विश्वास नहीं है। तो मेरे प्यारे भाई बहनों, तो एक औपचारिक रूप से नहीं, लेकिन प्रैक्टिकली हमारे जीवन में विश्वास को सीखने के लिए, परमेश्वर पर विश्वास करने के लिए, आगे कदम बढ़ाने के लिए, आप अगर ऐसा करेंगे तो परमेश्वर अद्भुत रूप से आपका जीवन बदल देगा। तो आप खुशी और धन्यवादी मन से आपका मन भर जाएगा। परमेश्वर झूठ नहीं बोलता, वो अपना वादा पूरा करता है। वो जीवित है, हमारे अंदर काम कर रहा है। और मैं आशा करता हूँ कि आश-, आशीष और अनुग्रह आपके जीवन पर आ सके। धन्यवाद।